Hello friends, welcome back to my channel. I am Manoj Kumar और दोस्तों फिर से हाजिर है आपका भाई एक और नए टॉपिक को लेकर के। जैसा कि अभी तक हमने कोई प्रैक्टिकल नहीं किया है अपने Oracle integration cloud के अंदर, हम कंटिन्यूसली थ्योरेटिकल पार्ट को, लॉजिक्स को और चीज़ों की क्लैरिटी लेते हुए आगे बढ़ रहे हैं। सो लास्ट वीडियो के अंदर हमने adapters की बात की, उसके इंस्टॉलेशन, डिलीशन, अप डाउन सारी बात की। उसके बाद बात की हमने कि कौन सा करेक्ट adapter है जिसको हमें चूज करना चाहिए। फिर बात की हमने कनेक्शंस की और connection के रोल की कि ट्रिगर टाइप connection कब लेना चाहिए और इन्वोक टाइप connection कब लेना चाहिए। फाइनली ट्रिगर टाइप और इन्वोक टाइप से रिलेटेड है आज का कंसेप्ट। आज बात करने वाले हैं हम टाइप्स ऑफ integrations की, क्योंकि जो बंदा मेरी इसी वीडियो को देख रहा है या जो OIC के इंस्टेंस पर नया आया है, जो OIC सीखने के लिए नए तरीके से अभी OIC के फील्ड में उतरा है दोस्तों, उसके लिए सारी चीज़ों को अंडरस्टैंड करना काफ़ी टफ है। क्योंकि जब हमने सीखा था तब हमें भी टफ लगा था, डेफिनेटली जो नया बंदा होगा उसको भी टफ लगेगा। तो टाइप ऑफ integration का लिंक जो है वो थोड़ा-थोड़ा सा आपके ट्रिगर, जो आप connection लेते हो उस connection का जो रोल होता है उससे भी है। ट्रिगर टाइप है क्या इन्वोक टाइप है, ठीक है। हालांकि धीरे-धीरे जब आप इन चीज़ों से हैबिचुअल हो जाओगे तब शायद आप जो क्वेश्चंस के आंसर मैं कर रहा हूँ इन क्वेश्चंस की जरूरत भी ना पड़े। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे टाइप ऑफ integration की। तो दोस्तों एक फिगर पे लेके चलता हूँ जो शायद पहले भी बहुत लोगों ने देखा होगा, बट अब थोड़ी सी क्लैरिटी देने की बात है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे टाइप्स ऑफ integration में दोस्तों ओरेकल जनरेशन टू, जनरेशन टू और जनरेशन थ्री मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि काफी दिनों पहले हम ये सुन रहे थे कि ओरेकल कुछ integration स्टाइल्स को अपने पास से रिमूव करने वाला है, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे मेरे भाइयों ने जब OIC पर काम स्टार्ट करना शुरू किया होगा या ट्रेनिंग्स ली होंगी तो उन्होंने ये छह तरीके के integrations जरूर से जरूर पढ़े होंगे, जो कि अपने आप में काफी कंफ्यूजिंग है। जिनको आ जाता है उनके लिए कोई कंफ्यूजन नहीं है, बट जिनको नहीं आता है भाई उनके लिए तो ये टेढ़ी खीर है। तो दोस्तों सबसे पहले तो ये बताता हूं कि आज हम इन सारों की बात नहीं करने वाले। क्यों नहीं करने वाले? क्योंकि अब ओरेकल धीरे-धीरे जनरेशन टू को जनरेशन थ्री पर मूव करके ला रहा है, और अभी मैं जो इंस्टेंस यूज कर रहा हूं that is जनरेशन थ्री। सो जनरेशन थ्री में जो लुक एंड फील है वो दोस्तों कुछ इस तरीके का हो गया। अब आपको अपने integration के स्टाइल क्रिएट करते वक्त आपको ये छह पैटर्न इस तरीके से नहीं दिखाई देंगे, बल्कि केवल दो पैटर्न दिखाई देंगे, app driven and schedule orchestration वाला, केवल दो। फाइल बेस जो था, फाइल बेस के लिए फाइल adapter को यहाँ पर एनहेंस कर दिया गया है with all these features, and इन तीन को यहाँ से रिमूव कर दिया गया है क्योंकि बहुत ज़्यादा यूज में भी नहीं थे, एक अलग तरीके के ही थे, तो दोस्तों इनको यहाँ पर यूज कर दिया क्योंकि बहुत ज़्यादा यूजफुल ये नहीं थे। ठीक है, अभी अभी सिंपली मेरे पास बचे हैं दो, कौन सा, app driven orchestration and schedule base. तो दोस्तों पहले के वीडियो में अगर आपने गौर किया होगा तो थोड़ा-थोड़ा मैंने ज़रूर से ज़रूर बताया होगा। ऐप ड्रिवन, सबसे पहले बात करते हैं इनकी फीचर्स की। तो ऐप ड्रिवन और शेड्यूल बेस के अंदर वो सारे काम किए जा सकते हैं जो भी हम बिजनेस के लॉजिक्स को अपने दिमाग में सोच सकते हैं, या बिजनेस वाइज कुछ भी मेरे को लिखना है या डेवलप करना है, वो सारे काम इन दोनों के दोनों इंटीग्रेशंस में किए जा सकते हैं। बट ये एक दूसरे से डेफर कैसे करते हैं? डेफर नाम से ही है, जो नाम है उसी के अंदर उसकी डेफिनेशन भी लिखी हुई है। ऐप ड्रिवन में तो कुछ भी मुझे आइडिया नहीं लगता है, बट हाँ दूसरे वाले पे शेड्यूल ऑर्केस्ट्रेशन में जिस पर मुझे कैलेंडर का साइन भी दिखाई देता है, और जब मैं इसको डिजाइन करता हूँ, जब मैं बनाता हूँ, तब भी इसका शॉर्टकट एक मेरे को इसी तरीके से दिखता है, एक कैलेंडर के आइकन के तरीके से। तो क्लियरली पता लगता है कि शेड्यूल ऑर्केस्ट्रेशन का मतलब है कि ऐसा integration जिसको आप कितने भी ट्रिकी तरीके से शेड्यूल कर सकते हो, किसी भी फ्रीक्वेंसी पे शेड्यूल करते हो, चाहे वो आवर की हो, चाहे वो मिनट की हो, सेकंड्स की हो, घंटों की हो, वीक की हो या मंथ की हो, किसी भी फ्रीक्वेंसी पे आप किसी भी तरीके से इसको शेड्यूल कर सकते हो। अगर ये दोनों बिल्कुल सिमिलर हैं और केवल शेड्यूल की ही एक चेंज है, फिर हमें दो बनाने की जरूरत क्यों पड़ी? भाई शेड्यूल तो मुझे समझ में आ गया, चलो भाई शेड्यूल कर सकते हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन इसके अलावा जो मेरा शेड्यूल वाला ऑर्केस्ट्रेशन है दोस्तों, ये मोस्ट ऑफ द टाइम मेरा यूज होता है फाइल ट्रांसफर जैसी चीजों के लिए, जहां पे फाइल मेरी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो रही होती है या डिलीट हो रही होती है या सिंक हो रही होती है, या कहीं पर बैंक्स में या कहीं पर मुझे पेमेंट फाइल या इस तरीके की चीजें ट्रांसफर करनी होती है, ऐसी चीजों में मेरा जो शेड्यूल बेस्ड ऑर्केस्ट्रेशन है ये ज्यादा यूज में आता है।
एक बार फ्रंट एंड की विंडो पे भी लेके चलता हूँ, जहाँ पे ये बताने की कोशिश करता हूँ कि ऐप ड्रिवन और शेड्यूल, क्योंकि देखिए मैंने ये चीज़ तो बता दी है कि दोनों बिल्कुल सेम है, केवल दो चीज़ों का फर्क है, केवल और केवल दो चीज़ों का। कौन सी दो चीज़ें? कि ये शेड्यूल हो सकता है, पहला पॉइंट, ये शेड्यूल नहीं हो सकता है। तो शेड्यूल अगर आपको कोई करना है तो schedule orchestration ही यूज करना है, एक तो ये डिफरेंस है। दूसरा मेजर डिफरेंस है इसमें कि अगर आपने schedule base schedule base orchestration को यूज कर लिया तो जो कनेक्शंस आपको दिखाई देंगे वो ट्रिगर वाले नहीं दिखाई देंगे, केवल और केवल दो कनेक्शन आपको दिखाई देंगे, या तो उनका रोल इन्वोक टाइप का हो। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आपको आगे हेल्प करेगी, तो ध्यान से समझिएगा। पहला डिफरेंस शेड्यूलिंग का है, एक शेड्यूल हो सकता है दूसरा नहीं। और दूसरा डिफरेंस है कि शेड्यूल बेस में, बार बार बोल रहा हूँ शेड्यूल बेस में, क्योंकि शेड्यूल बेस ऑर्केस्ट्रेशन अपने आप में स्टार्ट हो गया है, क्यों? उसमें एक शेड्यूलर ऑलरेडी फिट है, तो शेड्यूल वाले में मेरे को केवल और केवल वो कनेक्शंस दिखाई देंगे जो इन्वोक टाइप के होंगे, जिनका रोल इन्वोक टाइप का ट्रिगर, इन्वोक टाइप के होंगे, या दूसरे भी दिखाई देंगे जो दोनों तरीके के बने होंगे, कौन से? ट्रिगर एंड इन्वोक टाइप के बने होंगे। लेकिन सिंगल ट्रिगर बेस कनेक्शंस मुझे यहां पर शेड्यूल में नहीं दिखाई देंगे। क्यों? मुझे ट्रिगरिंग तो करानी ही नहीं है, ऑलरेडी मेरा integration स्टार्ट है, ऑलरेडी मेरा integration चल रहा है, मुझे उसको ट्रिगरिंग कराने की जरूरत नहीं है। इसी के दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं ऐप ड्रिवन, तो ऐप ड्रिवन में आपको सारे कनेक्शन दिखाई देंगे दोस्तों, चाहे वो इन्वोक टाइप का हो, चाहे वो ट्रिगर टाइप का हो, चाहे वो ट्रिगर एंड इन्वोक टाइप का हो, यहाँ पर आपको सारे कनेक्शन दिखाई देंगे। तो ये एक मेजर डिफरेंस है इन दोनों में जो दो बताएं। अब एक बार फ्रंट एंड विंडो पे लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ कि जो चीज़ मैं बोल रहा हूँ वो सही है और उसी तरीके से होती है कि नहीं। दोस्तों थोड़ा बहुत कंफ्यूजन स्टार्टिंग में जरूर हो सकता है adapters को लेके, कनेक्शंस को लेकर, और मेरे ऐप ड्रिवन लेना है कि शेड्यूल टाइप लेना है, कौन सा ऑर्केस्ट्रेशन या कौन से टाइप का integration लेना है, स्टार्टिंग में हो सकता है। बट जैसे ही हम दो चार पाँच छः integration बनाकर आगे बढ़ेंगे दोस्तों, आपको चीज़ें बिल्कुल मक्खन जैसी, बिल्कुल ऐसे लगने लगेगी कि ये तो शायद आपको पहले से आता था। बहुत सिंपल है, बस ज़रूरत है तो थोड़ा सा ध्यान लगा के और इसको सीखने की। तो लेके चलता हूँ आपको OIC की लॉगिन स्क्रीन पर।
यहाँ पर ऑलरेडी मैंने लॉगिन किया हुआ है और अपने ही प्रोजेक्ट के अंदर मैं स्टैंड कर रहा हूँ। तो सिंपली दिखाता हूँ कि देखिए मैंने यहाँ पे कुछ ट्रिगर्स, ट्रिगर से मेरा मतलब है कुछ कनेक्शंस मैंने बनाए हुए हैं। एक कनेक्शन मैंने ट्रिगर टाइप का बनाया हुआ है, एक कनेक्शन मैंने इन्वोक टाइप का बनाया हुआ है, एक कनेक्शन मैंने ट्रिगर एंड इन्वोक टाइप का बनाया है। ठीक है दोस्तों, तो बस आपको integration बना के दिखाऊंगा दोस्तों, चला के नहीं दिखाऊंगा, क्योंकि चलाने वाले में मैं आपको सेपरेट दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं क्रिएट पर क्लिक कर रहा हूँ, प्लस आइकन पर, और चलिए क्रिएट पर इंपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, इंपोर्ट भी कर सकते हैं अगर बाहर से कोई integration आप लाके यहाँ इंपोर्ट करना चाहते हैं, इंपोर्ट भी कर सकते हैं, बट अभी क्रिएट कर रहा हूँ। क्रिएट करता हूँ तो मैंने बताया था जनरेशन थ्री के तरीके से आपको इस तरीके का यूआई जो है वो दिखाई देता है। तो भाई मेरे को दिखा क्या, ऐप ड्रिवन। पहले ऐप ड्रिवन को ही देख लेते हैं। ऐप ड्रिवन पे मैंने बोला है सारे के सारे कनेक्शंस दिखाई देंगे, तो ऐप ड्रिवन पे आप क्लिक करता हूँ, सिंपली नाम मांगता है, तो भाई अभी मैं एक्स एक्स टेस्ट नाम दे रहा हूँ और ये भी ऐप ड्रिवन करके, app D R I V E N, इससे मुझे पता लगेगा, और इसको वन नाम दे देता हूँ। यहाँ पर और कुछ नहीं मांगता है, सिंपली क्लिक करके क्रिएट कर दिया। क्रिएट करने के बाद देखिए ऑलरेडी ट्रिगर आपको दिख रहे हैं। कौन से, मैंने क्या बताया, ऐप ड्रिवन में आपको दोनों दिखाई देंगे। अब ये वाला ट्रिगर कौन सा है, ये है रेस्ट और ये है डी बैस। ऐप ड्रिवन में केवल वही ट्रिगर दिखाई देगा, गौर से, ऐप ड्रिवन में केवल वही ट्रिगर दिखाई देगा जो ट्रिगर टाइप का होगा या ट्रिगर एंड इन्वोक टाइप का होगा। तो मैं एक दूसरी विंडो खोल के आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर ये एक रेस्ट वाला दिख रहा है, एक डी बेस वाला दिख रहा है। यहाँ पर खोल लेते हैं सो that मुझे कनेक्शंस का भी पता लगे कि जो मैं बोल रहा हूँ वो सही भी हो रहा है कि नहीं। सिंपली अपने प्रोजेक्ट पे ही चला जाता हूँ। अभी ये प्रोजेक्ट में ये मेरे कनेक्शन है, यहाँ पे इजीली दिख रहा है। कौन सा कनेक्शन दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पे पहला कनेक्शन दिख रहा है ट्रिगर रेस्ट। ट्रिगर रेस्ट मेरा कौन सा है, ट्रिगर रेस्ट मेरा रेस्ट टाइप का कनेक्शन है, ठीक है। और ये ट्रिगर एंड इन्वोक है, ये तो मुझे दिखाई नहीं, तो इसको कहाँ अंदर जाके देखूं, आ, क्लिक कर लेते हैं, देखते हैं ट्रिगर इन्वोक है, आ, कहाँ लिखा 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 ट्रिगर इन्वोक, ये रोल मेरा इसका ट्रिगर टाइप का है, सिंपली दिख गया। दूसरा क्या है, ओरेकल डीबीसीएस, तो बैक करते हैं, ओरेकल डीबीसीएस कनेक्शन कौन सा, ये वाला है। ओरेकल डीबीसीएस हालांकि बाहर दिख गया, ट्रिगर एंड इन्वोक। तो ऐप ड्रिवन में मेरे को कौन सा नहीं दिख रहा है, ऐप ड्रिवन पे मुझे नहीं दिख रहा है जो इन्वोक टाइप का है वो नहीं दिखेगा। ये एफटीपी वाला इन्वोक टाइप का है और ये मुझे यहाँ पर दिख भी नहीं रहा है, और अगर मैं सर्च करूंगा तो भी ये यहाँ पर नहीं आएगा। ये बात क्लियर हो गई। यहाँ पे थोड़ा सा लुक एंड फील की भी बात कर लेते हैं। ऐप ड्रिवन है, स्टार्ट करने के लिए ट्रिगर चाहिए, पहले हॉरिजॉन्टल कर लेता हूँ, हॉरिजॉन्टल व्यू मच बेटर होता है एज कंपेयर टू वर्टिकल, थोड़ा सा अंडरस्टैंडेबल भी रहता है। इसको पकड़ के लेफ्ट राइट किधर भी मूव कर सकते हैं, उसके ऊपर से नहीं पकड़ना है, थोड़ा सा नीचे क्लिक करके तब करना है।
अब यहाँ पे जाता हूँ और प्लस आइकन पर, ये प्लस आइकन पर क्लिक करता हूँ, मेरे पास खुल जाएंगे। रेस्ट है, ट्रिगर, रेस्ट वाले पर क्लिक करता हूँ, सिंपली पूरा फ्लो बताएगा किस नाम से आपको रेस्ट कनेक्शन बनाना है, क्या पैरामीटर्स आप देना चाहते हो, क्या रिस्पॉन्स आप लेना चाहते हो, सारी चीजें यहाँ पे मुझे बतानी पड़ेंगी। तो अभी के लिए केवल इतना ही छोड़ रहा हूँ। दूसरा शेड्यूल टाइप का आपको integration यहाँ पे एक बार बना के दिखाता हूँ। किस नाम से बना रहा हूँ दोस्तों, गौर करना, create schedule X X test S C H schedule और O R C H one, ठीक है, क्रिएट कर दिया। हॉरिजॉन्टल कर लेते हैं, इजी रहेगा। क्या बताया था, शेड्यूल में मेरे को सारे दिखाई देंगे, सारे कनेक्शंस। तो देखते हैं, प्लस आइकन को लेके आते हैं, प्लस आइकन आ गया। शेड्यूल में एफटीपी भी दिख रहा है, डी बेस भी दिख रहा है, ठीक है। कौन कौन से हैं, एफटीपी कनेक्शन कौन सा है, एफटीपी कनेक्शन है मेरा इन्वोक टाइप का, डी बेस कनेक्शन मेरा invoke and trigger and invoke, trigger and invoke type का दिख रहा है, ठीक है। तो यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। ट्रिगर टाइप का, ट्रिगर टाइप का कनेक्शन इसमें मुझे नहीं दिखाई देगा। किसमें, शेड्यूल टाइप में। क्यों नहीं दिखाई गया, क्योंकि ऑलरेडी स्टार्टेड है, मेरा integration ऑलरेडी स्टार्टेड है, मुझे ट्रिगर नहीं कराना है। सिंपली प्लस आइकन पर क्लिक करूंगा, प्लस आइकन पर क्लिक करने के बाद में मेरे को अपने जो भी कनेक्शंस हैं, कौन से इन्वोक टाइप के कनेक्शंस जो हैं वो सिंपली मेरे को यहाँ पर दिख जाएंगे। तो ये लगाते हैं एक बार। और दोस्तों काफ़ी ट्राई करने के बाद भी मैं इसके ऊपर कुछ कर नहीं पा रहा हूँ, तो एक बार क्या करते हैं, बाहर जाते हैं, इसका स्टेट देखते हैं। देखिए लॉक्ड हो गया है। कई बार हम जब काम करते हैं तो हमारा integration लॉक्ड हो जाता है। सिंपली कुछ नहीं करना है, ये जो थ्री डॉट्स हैं इस पर क्लिक करना है, अनलॉक करना है, अनलॉक करना है। अनलॉक करने से फिर से ये schedule orchestration मेरा एडिट मोड में आ जाएगा। इसको हॉरिजॉन्टल कर लेते हैं और यहाँ पर प्लस आइकन पर सिंपली क्लिक करते हैं और कोई भी कनेक्शन, जैसे मैं ओरेकल डी बेस कनेक्शन ले लूँ, उसके बाद यहाँ पर मेरा ओरेकल डी बेस का मैपर एंड उसका integration बीच में, मतलब कनेक्शन उसका यहाँ पर आ जाएगा। लेकिन मेरे को यहाँ पर ट्रिगर टाइप का कनेक्शन बिल्कुल भी नहीं दिखाई देगा। तो होपफुली दोस्तों आपने इस सेशन में ये जरूर से जरूर समझ लिया होगा जनरेशन टू और जनरेशन थ्री में क्या चेंजेस हुए हैं। कुछ इंटीग्रेशंस को यहाँ पर रिमूव कर दिया गया है मेरी यूआई लेयर से। केवल दो integration ही हम मुझे दिखाई देते हैं जनरेशन थ्री में, ऐप ड्रिवन एंड शेड्यूल।
दोनों के अंदर क्या कॉमन चीजें हैं, सारे के सारे कॉम्प्लेक्स, जितने भी कॉम्प्लेक्स integration हम बना सकते हैं वो integration हम इन दोनों में बना सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ये शेड्यूल हो सकता है, ये शेड्यूल नहीं हो सकता है, और इसमें केवल और केवल ट्रिगर टाइप के कनेक्शन मेरे कॉल हो सकते हैं एंड इसमें मेरे इन्वोक टाइप के connection and trigger and invoke मेरे दोनों में कॉल हो सकते हैं। तो यहाँ पर कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कौन सा मुझे ऑर्केस्ट्रेशन लेना है, कौन सा integration बनाना है, नहीं बनाना है। बहुत सिंपल तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की है। साथ में आगे हम ये जरूर देखेंगे कि किस तरीके से कॉम्प्लेक्स, सिंपल और बड़े से बड़े integration कैसे बनाते हैं। तो इसी तरीके से जुड़े रहिए मेरे साथ और इसी तरीके से अपने भाई के सेशंस को पढ़ते रहिए, देखते रहिए। दोस्तों आपके रिक्वायरमेंट, आपके सजेशंस मुझे लगातार मिलते रहते हैं। इसी तरीके से मुझे अपने रिक्वायरमेंट सजेशंस भेजते रहिए और अपने भाई को मोटिवेट करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, दूसरे लोगों के साथ शेयर करें और मुझे इसी तरीके से मोटिवेट करें। दोस्तों फिर से मुलाकात होगी एक नए वीडियो में, एक नए सेशन में। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। Thank you so much.